एक वीडियो है जो सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है। और वीडियो ही नहीं, पूरी मीडिया पिछले दो तीन दिनों से सोनूमय हुई थी। मामला क्या था ये बताते हैं, उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम यशवंत है और आप Inside Bharat TV देख रहे हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नालंदा में जनसंवाद कार्यक्रम कर रहे थे। उसी दौरान एक सोनू नाम का बच्चा भीड़ से बाहर आता है और मुख्यमंत्री से कहता है कि मेरा बाप दारू पीकर आता है और मुझे पढ़ने नहीं देता है, आप मेरे पढ़ाई की व्यवस्था कर दीजिए। मुख्यमंत्री जी और वहाँ खड़े लोग मुस्कुराते हैं और एक बच्चे के बाल मनुहार पर कोई भी मुस्कुरा सकता है, लेकिन उस मुस्कान के बाद बिहार सरकार ने जो कदम उठाए उन पर सवाल लाजमी है। सबसे पहली बात कि बिहार में शराबबंदी है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कहते हैं कि बिहार में शराब पीने वाला व्यक्ति देशभक्त नहीं हो सकता है, तो क्या उन देशद्रोहियों पर बिहार सरकार की पुलिस इतनी अक्षम है कि अभी तक कार्रवाई नहीं की है और वो खुलेआम अपने बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं? दूसरा सवाल ये बनता है कि बिहार के मुख्यमंत्री जो लगातार दावे करते हैं कि उनके आने के बाद से बिहार में शिक्षा व्यवस्था सुदृढ़ हुआ है, उस बिहार में एक बच्चा खुलेआम कैमरे पर कह रहा है कि उसके मास्टर साहब, जिनका फलाना या कुछ नाम है, जो नाम भी वो बताता है, उन्हें पढ़ाने तक नहीं आता, ये बात मैं जानता हूँ। ये मैं नहीं कह रहा, वो बच्चा खुद को मैं कह रहा है उस वीडियो में। अब बताइए कि अगर मुख्यमंत्री जी के दावे सही हैं तो फिर सोनू गलत कह रहा है, और यदि अगर सोनू गलत कह रहा है तो मुख्यमंत्री इस बात को लेकर कोई अभी तक स्पष्टीकरण सरकार ने क्यों नहीं दिया है? और सबसे बड़ी बात ये कि क्या बिहार में एक ही सोनू है? अगर नहीं तो बिहार के मुख्यमंत्री अभी तक इस पर कोई ऐसी जांच कमेटी क्यों नहीं बनाए हैं, कोई ऐसा स्पष्टीकरण सरकार के तरफ से क्यों नहीं आया है जो ये पता कर सके कि बिहार में कितने मंगरुआ झंगरुआ सोनू जैसे आज भी स्कूल जाने से वंचित हैं। क्योंकि सर्व शिक्षा अभियान तो कहता है कि सब पढ़ें सब बढ़ें। बहरहाल इस पूरे मामले में सोनू का क्या हुआ ये जानने की कोशिश करते हैं। मीडिया हाउसेज उस वीडियो के सामने आने के बाद से इस चिंता को छोड़कर कि सोनू की मदद कैसे होगी, इस चिंता में लगे हुई हैं कि सोनू से आज कितना टीआरपी कमा लिया जाए। ये बात सोनू ने भी एक वीडियो में कहा है कि उसे पिछले कुछ दिनों से किस तरह से मीडिया के द्वारा परेशान किया जा रहा है। एक पढ़ने वाले बच्चे के लिए ये कितना परेशानी का वक्त होगा जब उसे बार-बार मीडिया कॉल, मीडिया की तरफ से कॉल्स आ रहे होंगे, इंटरव्यू के लिए उससे समय मांगा जा रहा होगा।
एक पीआर मैनेजमेंट का उसे बस साधन बनाकर रख दिया गया होगा। दूसरी बात कि आखिर जो लोग वीडियोज में सोनू की मदद करते दिख रहे हैं, चाहे वो सुशील कुमार मोदी हों, पप्पू यादव हों, तेज प्रताप यादव हों, क्या वो वाकई में सोनू की मदद करना चाहते हैं? क्या पैसों से सोनू की मदद की जा सकती है? क्या एक ट्वीट के माध्यम से सिर्फ सोनू की मदद हो जाएगी? या फिर कोई ये आश्वासन दे दे कि मैं तुम्हें आईएएस बनाऊंगा और जब तुम आईएएस बन जाना तो मेरे अंडर में काम करना, इस बात से सोनू की मदद हो जाएगी? इन तमाम सवालों से आगे जब हम बढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि अच्छी खबर भी आ रही है जो सोनू सूद की ओर से है। सोनू सूद सोनू की मदद करना चाहते हैं और सोनू का नामांकन बिहार के एक निजी विश्व एक निजी विद्यालय में हॉस्टल की व्यवस्था के साथ कराने की बात कह रहे हैं। इन तमाम बातों के बाद भी कुछ प्रश्न अभी भी छूट रहे हैं। वो प्रश्न ये हैं कि क्या उन पा, उस पासवान टोली के उन बच्चों का भविष्य सोनू की तरह ही उज्जवल हो पाएगा, या फिर वो बच्चे उसी शिक्षक से पढ़ते रहेंगे जिस शिक्षक पर सोनू का आरोप है कि उसे पढ़ाने तक नहीं आता है? क्या बिहार में सिर्फ सोनू एक ही है या फिर सोनू जैसे और भी कई लाल हैं जिन्हें अच्छी शिक्षा अगर मिल जाए तो वो बिहार और भारत का नाम रोशन कर सकते हैं? इन्हीं सब सवालों के साथ मैं आपको छोड़े जा रहा हूं। धन्यवाद।